So hey friends, today I am so excited आपको बताने के लिए Goa के ट्रैवल पैकेजेस और डेस्टिनेशन के बारे में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Goa का सबसे चीप एंड बेस्ट पैकेज को आप कैसे ले सकते हैं। YTBHARAT पर मैं एक कोटेशन देने जा रहा हूं। CreateMyBooking के थ्रू आप इस पैकेज को बुक कर पाएंगे और जो रेट और फैसिलिटी CreateMyBooking आपको प्रोवाइड कर रही है, ट्रस्ट मी, इतना authenticate travel company with travel packages और फैसिलिटी के साथ शायद ही इंडिया के अंदर हो। इतना अच्छा आपको एक्सपीरियंस होने वाला है और अगर आप रेट का सुनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। इसको जानने के लिए आपको वीडियो पर बना रहना पड़ेगा लास्ट तक। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा Goa की वो 20 ऐसी खास बातें जो आपको मजबूर कर देंगी, आपको इतना इंटरेस्ट आ जाएगा इन 20 बातों को जानने के बाद कि आप इस साल Goa जाए बिना नहीं रह पाएंगे। तो Goa जाने के लिए सबसे पहली बात मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो की खास बात कि इसमें हम जो पैकेज की डिटेल आपको बताएंगे उसमें हम फ्लाइट की टिकट्स को कवर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जो पैकेज की हम कॉस्ट आपको देने जा रहे हैं उसके अंदर फ्लाइट की टिकट अगर मैं इंक्लूड करवा दूंगा तो ये अप एंड डाउन होगी, जिससे आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए आउट ऑफ फ्लाइट अगर हम फ्लाइट की टिकट्स को एक्सक्लूड कर दें तो ये पैकेज की कॉस्ट हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, 20 खास बातें बताएंगे और बहुत सारी और इंफॉर्मेशन जो Goa को वर्ल्ड के सबसे बेहतरीन बीच डेस्टिनेशन में से एक बनाती है, ये सारी जानकारियां आज आपको YTBHARAT चैनल पर दी जाने वाली है। चलिए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और जान लेते हैं कि Goa कैसे बन गया है इंडिया का 2020 का सबसे बेस्ट ट्रैवल डेस्टिनेशन। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और हां दोस्तों, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन आ रहा है, क्लिक करो, सब्सक्राइब करो, ताकि आगे आने वाली और भी बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो हैं जो कश्मीर के बारे में होंगी, पैकेज बताएंगे आपको, जो दुबई के बारे में बताएंगी, थाईलैंड के बारे में बताएंगी और बहुत सारे डेस्टिनेशन हम लोग कवर करने वाले हैं। और जो पीछे मैंने 200 प्लस डेस्टिनेशन के वीडियो बनाए हैं, उन वीडियोस को देखने के लिए YTBHARAT चैनल पर आज ही जाकर के सर्च करो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और अपने फ्रेंड्स में इंफॉर्मेशन के लिए शेयर जरूर करना। तो कर लो अभी सब्सक्राइब। आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और ये स्क्रीन पर आप देख रहे हैं पूरी तरह से इंफॉर्मेशन मैं आपको शेयर करने जा रहा हूं। इस डिटेल को हमें शेयर किया है CreateMyBooking.com की वेबसाइट के थ्रू।
आप अगर बुक करना चाहते हैं तो मैं इसके नंबर को वीडियो के टाइटल में भी शेयर करने जा रहा हूं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी शेयर करने जा रहा हूं। बताए गए पैकेज को बुक करने के लिए आप दिए गए नंबरों पर संपर्क करके बुक कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं इस बहुत ही इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो को, जिसमें आप ये जानेंगे कि किस तरह से आप अपनी बजट के अंदर सबसे बेस्ट होटल्स और फैसिलिटीज के साथ किस तरह से Goa का इस साल ट्रैवल कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस पैकेज को। ये पैकेज हमें सेंड किया है CreateMyBooking वेबसाइट के थ्रू, जो ट्रैवल कंपनी है उसने ये मेल के थ्रू मेरे पास आया है। ये जो आपका ट्रिप होने वाला है, इस ट्रिप में जैसे मैंने पहले बताया कि फ्लाइट्स की टिकट इंक्लूड नहीं है, क्योंकि फ्लाइट की टिकट बहुत अप डाउन होती रहती है, तो हम विदाउट फ्लाइट बताने जा रहे हैं। फ्लाइट की टिकट एक्सक्लूडेड है। थ्री नाइट Goa का ये पैकेज होगा। होटल्स की कैटेगरी आपको मैंने बता दी है, नीचे आप पढ़ सकते हैं। Royal Nirvana resort, ginger tree boutique resort, sea mist beach resort, similar Goa, इसी तरह की आपको होटल की कैटेगरी प्रोवाइड की जाएगी। पैकेज में क्या-क्या इंक्लूडेड है वो मैं आपको मेन कंटेंट बता दे रहा हूं। पैकेज में इंक्लूड होने वाला है three nights stay at Goa hotel with breakfast, pickup and drop Goa airport and hotel in private cab, sightseeing in private cab, all applicable hotel और टैक्सेस के साथ आपको ये पैकेज बताया जा रहा है। इसमें आपको जो फोर डे है उस डे का मैं आपको प्रोग्राम बताने जा रहा हूं आगे। डे वन पर आप जैसे ही उतरेंगे तो आपको एयरपोर्ट से पिक किया जाएगा और वेलकम गुडीज आपको दी जाएंगी। सेकंड डे आपका फुल डे नॉर्थ Goa का साइट सीन होगा, जो मैं आपको आगे डिटेल बताने जा रहा हूं नॉर्थ Goa की। नेक्स्ट थर्ड डे आपका साउथ Goa का साइट सीइंग होगा, जो आपका फुल डे का रहेगा। और फोर्थ डे जो होगा वो आपका एयरपोर्ट पे ड्रॉप कर दिया जाएगा। तो थ्री नाइट फोर डे का ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही इंटरेस्टिंग पैकेज होने वाला है। अब इसकी कॉस्ट मैं बताता हूं। अगर आप साइट सीन के साथ ये पैकेज ले रहे हैं तो सेवन ट्रिपल नाइन पर पर्सन पड़ेगा इंक्लूडिंग जीएसटी। और अगर आप विदाउट साइट सीइंग ले रहे हैं, जैसे बहुत सारे कस्टमर हैं वो कहते हैं हम जाकर के खुद ही साइट सीइंग कर लेंगे, या कुछ और अपना एक्सप्लोर करना चाहते हैं, खुद बाइक करके वहाँ पे विजिट करना चाहते हैं, या कोई और मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट यूज़ करना चाहते हैं, तो उनके लिए हम सेकंड ऑप्शन प्रोवाइड कर रहे हैं। ओनली फोर ट्रिपल नाइन के अंदर वो इस पैकेज को अवेल कर सकते हैं। इससे ज़्यादा कॉम्पिटिटिव रेट, वो भी बेस्ट फैसिलिटीज़ के साथ, I don't know कोई दे पाएगा नहीं दे पाएगा। ऑलरेडी मैं इस ट्रैवल कंपनी के थ्रू हर साल Goa का ट्रैवल कर रहा हूं पिछले दो तीन सालों से, तो मुझे कॉन्फिडेंस है। अगर आप चाहें तो CreateMyBooking के थ्रू बुक कर सकते हैं। नीचे मैं इसका नंबर देने जा रहा हूं, CreateMyBooking, कॉल या व्हाट्सअप करें eight zero one zero four 28280। पॉज करके स्क्रीन पर ये नंबर आप रीड भी कर सकते हैं। आइए, ये तो बात हो गई पैकेज की, और अब आ जाते हैं मेन कंटेंट के ऊपर। 20 reason why Goa is so famous. Goa famous इतना क्यों है, उसके 20 रीजंस। I don't know कभी किसी वेबसाइट पर या किसी यूट्यूब के वीडियो पर आपने कभी देखा होगा, सुना होगा, ये मैं नहीं बता सकता, लेकिन 20 रीजन जानने के बाद आप अपने आप को रोक नहीं पाएंगे Goa जाने के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं Goa के बारे में। Goa is one of the India top holiday destination and it is easy to see why there is so much this state is famous for that you will spoiled for choice when you are visiting, from shopping and various market to eating and the local cuisine and water sports galore. Goa is well known for a lot of unique offerings. Take a look at this list which showcase some of the best thing that Goa is famous for. तो यहाँ पर आपको बताया गया कि Goa में अगर आप किसी भी ट्रैवल एंथुसियास्ट जो भी लोग होते हैं, जो ट्रैवल लवर्स होते हैं, उनको जो भी रिक्वायरमेंट होती है, बीच डेस्टिनेशन है तो वो सुंदर बीच चाहते हैं, खाने के लिए अच्छा अच्छा फूड चाहते हैं, लोकल फूड अच्छा चाहते हैं, और कुछ जो लोग होते हैं वो हमारे शॉपिंग के भी शौकीन होते हैं, वो सारी फैसिलिटीज़ आपको वहाँ पे प्रोवाइड की जाएंगी। और वहाँ पर पुर्तगीज टाइम का जो है, जो आर्किटेक्चर है वो आपको देखने को मिलेगा, चर्चेस देखने को मिलेंगे, मतलब इतना खूबसूरत है। कैसीनोज हैं, आपके क्रूज हैं, कहीं भी जाइए आप इंजॉय कर सकते हैं। आइए जान लेते हैं कि करके वो सारी बातें जो Goa को फेमस बनाता है, वो भी वर्ल्ड फेमस। सबसे पहले फैंटेस्टिक बीचेस। Goa से अच्छे और सुंदर बीच वर्ल्ड में बहुत ही कम कंट्रीज के अंदर हैं। तो आप बीचेस का आगे स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये बीच है, ये बीच है पेलोलियम इन साउथ Goa का ये बीच है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये देखिए कितना सुंदर है देखने में ये पेलोलियम बीच। तो ये आपकी स्क्रीन पर पूरा फोटोग्राफ आ रहा है। आइए अब इसकी डिटेल आगे थोड़ा सा रीड कर लेते हैं पलोलियम बीच के बारे में। तो पलोलियम बीच के बारे में यहाँ पर हम बता रहे हैं, if you had to pick up one thing about Goa it would be its beaches. Goa के बारे में कुछ भी अगर आपको जानना है तो वहां पे सबसे अच्छा है कि बीचेस पे जाइए। यहाँ पर दो डेस्टिनेशन है, नॉर्थ Goa और साउथ Goa बीचेस के लिए। एवरी फाइव मिनट्स जब आप ट्रैवल करेंगे तो आपको एक न्यू बीच मिलेगा जहां पे न्यू शॉक्स होंगी, न्यू वाइब होगी। North Goa the peaks are usually Baga, Candolim, Anjuna and Vagator, while the South Goa boast Palolem, Agonda, Utorda. तो ये बीचेस हैं जो डिफ्रेंशिएट करते हैं नॉर्थ Goa को और साउथ Goa को। नॉर्थ Goa में एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, जो बीचेस हैं नॉर्थ Goa में फेमस वो है Baga beach, Candolim beach, Anjuna beach, Vagator beach. और साउथ Goa की बात करें तो उसको बूस्ट करता है Palolem beach, Agonda beach and Utorda beach. तो ये बीचेस की बात हो गई जो आपको नॉर्थ Goa और साउथ Goa में मिलेंगे। अब नेक्स्ट खासियत जान लेते हैं, वाओ कार्निवल। Goa में कार्निवल तो पूरे वर्ल्ड के अंदर फेमस है और पूरे वर्ल्ड से इस कार्निवल को ज्वाइन करने के लिए लोग आते हैं Goa में। किस टाइम होता है यहाँ पर ये जो फोटोग्राफ्स है, एक parade in Goa. Every February Goa comes alive in the celebration the carnival. Her Feb में ये कार्निवल होता है। A festival that dates back to the Portuguese era, जो आपको पुर्तगालीज ईरा के अंदर ले जाता है। ये सेलिब्रेट करता है great pomp throughout the state with the Catholic community dining, dining the charge. Across the city and villages you will see people dressed traditionally clothing और इवन फैंसी ड्रेस। इसमें लोग एंजॉय करते हैं, सड़कों पर निकलते हैं, अलग-अलग टाइप की ड्रेस पहन करके वो एंजॉय करते हैं और पार्टी करते हैं, अच्छा खाना खाते हैं, अल्कोहल खा पी, पीते हैं, वहाँ के जो लोकल अल्कोहल है उसमें पार्टी को लोग एंजॉय करते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट थर्ड थिंग को जान लेते हैं Goa के बारे में, फेस्टिवल एटमॉस्फेयर इन दिसंबर। दिसंबर आप समझ ही गए होंगे, नाम से ही पता लग रहा है कि अगर दिसंबर की हम बात कर रहे हैं और चर्च आपके सामने आ रहा है तो ऑब्वियसली हम बात कर रहे हैं क्रिसमस और क्रिसमस पार्टी की। इंडिया के अंदर सबसे अच्छी क्रिसमस पार्टी के लिए, सबसे अच्छे न्यू ईयर सेलिब्रेशन के लिए Goa से अच्छा डेस्टिनेशन नहीं माना जाता, क्योंकि क्रिसमस होता ही है, न्यू ईयर होता ही है पार्टी के लिए। तो यहाँ पर Goa के अंदर जाएंगे तो ये देखिए, एक मैं आपको चर्च का बाहर का सीन दिखा रहा हूँ, ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर क्रिसमस डे का। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर पॉज करके आप भी यहाँ पे रीड भी कर सकते हैं कि क्या खासियत है क्रिसमस, जो मैंने आपको बता दिया। Catholic community celebrate Christmas with much energy, dance होता है, स्ट्रीट्स पर लोग एंजॉय करते हैं और पार्टियां करते हैं। ये सब चीजें आप फोटोग्राफ्स में देख रहे हैं जो आपको एक Goa की और कल्चरल खासियत दिखा रहा है। नेक्स्ट चलते हैं अगली thing, water sports. Water sports की बात करें तो Goa में एक से एक वाटर स्पोर्ट्स होते हैं। किसी भी वाटर स्पोर्ट्स की बात करें तो आप Goa में उसको पाएंगे, वो भी बहुत ही नॉमिनल चार्जेस के अंदर वाटर स्पोर्ट्स का आप एंजॉय कर सकते हैं Goa के अंदर। यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, with so many beaches in the state this had to their right. Most popular beaches in Goa ऑफर करते हैं पैराग्लाइडिंग के लिए, पैरासेलिंग के लिए, बनाना बोट राइडिंग होती है, स्नॉर्कलिंग होती है। सम बीचेस पे you can even go scuba diving भी कुछ बीचेस पे आप कर सकते हैं और ये सीज़न में कुछ हाई भी हो जाता है। तो ये मैंने आपको बताया नेक्स्ट जो इंटरेस्टिंग बनाती है Goa के इस ट्रैवल को। अब हम चलेंगे फिफ्थ बीच शार्क्स। तो बीच शार्क्स पर आप देखिए यहाँ पर ये बीच शार्क्स का एक फोटोग्राफ्स आप देख रहे हैं और ये फोटोग्राफ्स है सेक्स ऑन द बीच. यहाँ पर लोग एंजॉय कर रहे हैं, रेस्ट कर रहे हैं सी के सामने कितना कंफर्टेबली। यहाँ पर आप इसे पॉज करके पढ़ सकते हैं इसके बारे में। Most of the Goa beaches are lined with the shacks most of the year. पूरे साल शार्क्स होती हैं। वहाँ पर आप अच्छा अच्छा फूड ले सकते हैं रेस्टोरेंट से, अपने आप को कुछ भी जो भी आपको एंजॉय करना है, जो भी आपको फैसिलिटी चाहिए वो खाने पीने के लिए मंगवा सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट थिंग को जान लेते हैं Goa की। यहाँ पर नेक्स्ट थिंग है जो Goa को खास बना रही है, चीप अल्कोहल, सस्ती अल्कोहल मिलती है। तो हालांकि हम अल्कोहल को प्रमोट बिल्कुल नहीं करना चाहते हैं, अल्कोहल सेहत के लिए हानिकारक है, फिर भी एज अ ट्रैवल लवर यहाँ पर सस्ती अल्कोहल जो लोकल बियर होती है वो Goa में ही बनती है, तो आप वहाँ पर अगर शौकीन हैं तो एंजॉय कर सकते हैं। हालांकि हम बिल्कुल भी प्रमोट नहीं करते इस चीज़ को। पुर्तगीज इन्फ्लुएंस है Goa के अंदर, वहाँ का आर्किटेक्चर, वहाँ का रहन सहन पुर्तगीज इन्फ्लुएंस है पूरी तरह से, तो वो अलग ही बनाता है Goa को। नेक्स्ट यहाँ पर आप इसे पढ़ लीजिएगा पॉज करके। नेक्स्ट हम चलते हैं, आपको यहाँ पर बताते हैं Goa की अगली खासियत, डॉल्फिन स्पॉटिंग। अगर आपको एंजॉय करना है इंडिया के अंदर, डॉल्फिन को स्पॉट करना है तो Goa एक बेहतरीन डेस्टिनेशन हो सकता है। ये देखिए एक फोटोग्राफ्स के अंदर मैं आपको दिखा रहा हूँ। Goa offers you the chance to get the close to dolphin. वहां पर जाकर के आप डॉल्फिन को क्लोजली देख सकते हैं। यहाँ पर नीचे इंफॉर्मेशन दी गई है, पॉज करके आप पढ़ सकते हैं। Plenty of fish available in Goa and not all fit it just for a meal. Off of so many beaches you can take a banana boat and head a bit out into the ocean into the time you will a dolphin jumping out. आप बनाना बोट को लेकर के जा सकते हैं समुद्र के अंदर, वहां के बीचेस के अंदर, और वहां पर जाकर के आप पास से एंजॉय कर सकते हैं, डॉल्फिन्स को क्लिक कर सकते हैं, उनकी फोटोग्राफ्स। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट बताते हैं Goa के बारे में, जो फैक्ट नंबर है आपका ninth, cashew nuts, feni and Goa sauces. ये वहाँ का लोकल फूड है कुछ, इसमें वहाँ पर आप इंजॉय कर सकते हैं। अगर पूरी तरह से रीड करना है तो यहाँ पर आप इसे पॉज करके रीड कर सकते हैं। Goa का अपना एक यूनिक कल्चर है, अपने यूनिक खान पान है वहाँ का, वहाँ पर जा कर के आप इसे एंजॉय कर सकते हैं, जिसमें काशू नट है और मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई वो भी हैं। आगे हम चलते हैं नेक्स्ट और टेंथ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताते हैं, खासियत बताते हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में। Goa में फेमस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जहां पर आप एंजॉय कर सकते हैं वाइल्ड लाइफ को। और ये है बोंडा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जहां पर आपको बहुत सारे जीव जंतु देखने को आएंगे, तो वहां पर जाकर के आप प्रकृति के गोद में वहां पर एंजॉय कर सकते हैं। अगली खासियत है इलेवन दूध सागर वाटरफॉल। यहाँ पर एक बार आप जाएंगे तो आपको देख करके हैरानी हो जाएगी। ये फोटोग्राफ्स के अंदर ही देख करके आप समझ जाएंगे, दूध सागर वाटरफॉल बहुत ही ऊंचाई से बहता है और उसके पास आप खड़े होने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, लेकिन वहाँ का नज़ारा ऐसा होता है, मन करता है बार-बार देख लो। तो दूध सागर वाटरफॉल आप जा सकते हैं Goa में। नेक्स्ट दूध सागर के बाद हम बात करें तो हम आगे चलते हैं, आपको लेकर के दूध सागर के बाद आपको बताते हैं, ये थोड़ा सा हम रिपीट कर रहे हैं इसके अंदर। दूध सागर वाटरफॉल के बाद हम आपको नेक्स्ट चीज आपको बता रहे हैं, यहाँ पर पॉज करके आप स्क्रीन को पढ़ सकते हैं। इसकी हाइट है 1017 फीट। ये आप करीब एक साल के आठ महीने खुला रहता है दूध सागर वाटरफॉल। और अगली चीज मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पर है ट्रेंस पार्टीज। ट्रेंस पार्टीज का एंजॉय कर सकते हैं और इसके बारे में आप यहाँ पर पॉज करके पढ़ सकते हैं, जो स्पेशली बीच पर करी जाती है, बीच पार्टी के नाम से भी फेमस है। और हेडफोन पार्टीज होती हैं, हेडफोन लगा करके स्लो सॉन्ग्स चलते रहते हैं, लोग एंजॉय करते हैं, डांस करते हैं, मस्ती करते हैं। ये भी पार्टी करने का अपना एक तरीका है, जाएंगे तो आप एंजॉय करिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे पॉज करके आप रीड कर सकते हैं। कानों में हेडफोन लगाइए, फ्यू बीचेस पे अवेलेबल होती है, जाइए पार्टी करिए, एंजॉय करिए हेडफोन पार्टी को। नेक्स्ट है डिलीशियस सी फूड रेस्टोरेंट, वहाँ पर सी फूड आपको मिलता है डिलीशियस, यहाँ पर जाकर के आप एंजॉय कर सकते हैं अगर इसके दीवाने हैं तो। और उसके बाद नेक्स्ट आपको 15 नंबर कैसीनोज, आप वहाँ पर जा कर के बोर्ड्स पर कैसीनोज होते हैं, कैसीनोज में जा कर के आप अपने टाइम को स्पेंड कर सकते हैं। अगर आपके पास अच्छा खासा पैसा है तो वहाँ पर जा कर के आप लगा सकते हैं और जीत जाएं तो वो आपका लक है अपना। आगे चलते हैं, आपका नेक्स्ट है बाइक रेंटल्स। बाइक बहुत ही आसानी से आप वहाँ पर रेंट कर सकते हैं, लोकल ब्यूटी इंजॉय कर सकते हैं Goa की, जो बहुत ही रेयर होती है, देखने के लिए आती है, वो केवल आप बाइक से ही जा सकते हैं। स्कूटी कर लीजिए, बाइक कर लीजिए, एक ही बात है। थोड़ा सा आई थिंक रेंट का डिफरेंस होता है वहाँ पर, तो यहाँ पर आप पॉज करके पढ़ सकते हैं। बाइक रेंटिंग की बहुत सारी सर्विसेज हैं, सस्ते में दो हंड्रेड, टू हंड्रेड पर डे की बाइक लेकर के आप वहाँ पर घूम कर एंजॉय कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका लेड बैक लाइफस्टाइल। वहाँ पे लेड बैक लाइफस्टाइल को आप एंजॉय कर सकते हैं Goa के बीचेस पर जा करके।
अब आपको नेक्स्ट बताएंगे आपको churches and old Goa. Old Goa के अंदर चर्चिज हैं जो बहुत एंशिएंट टाइम के चर्चिज हैं, वहां पर जा करके आप अपने आप को जो है पुराने एरा में महसूस करेंगे कि आप चले गए। नेक्स्ट चलते हैं आपको लेकर के फोर्ट्स। Goa के अंदर फोर्ट्स हैं, एंशिएंट टाइम के forts. The present Chapora fort was built in 1717 but it is history stretch back at the three last centuries. तो यहाँ पर आप इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट हम चल रहे हैं आपको लेकर के शॉपिंग इन अंजुना। तो अंजुना बीच पर आप जाके शॉपिंग कर सकते हैं। वहां पर अंजुना फ्लिया मार्केट के नाम से पूरे इंडिया के अंदर फेमस मार्केट्स में से एक अंजुना फ्लिया मार्केट, यहाँ पर जा करके आप Goa के जो लोकल ड्रेसेस हैं उसको परचेज कर सकते हैं, अपनी फैमिली के लिए ला सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको पूरी 20 चीजें बताई। पॉज करके आप हर फोटोग्राफ के नीचे की इंफॉर्मेशन को पढ़ सकते हैं, क्योंकि अगर इतना लंबा वीडियो बनाएगा तो आप भी शायद बोर हो जाएं। और इससे जुड़े हुए अगर आपको कोई भी सवाल रह जाते हैं या पैकेज बुक करने के लिए, जैसे मैंने आपको बताया, ट्रैवल कंपनी का नंबर आपका वीडियो के टाइटल में दिया गया है और हम वीडियो के इसके डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी इसे देने जा रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा होगा। इससे जुड़ी हुई कोई भी अदर आपको जानकारी चाहिए हो तो YTBHARAT चैनल पर comment करके अभी आप पूछ सकते हैं, या आप अगर कुछ और जानकारी चाहते हैं तो कॉल करके आप ट्रैवल एजेंट के नंबर पर जानकारी हासिल कर सकते हैं। मिलते हैं YTBHARAT के इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, बने रहिए YTBHARAT चैनल पर।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT चैनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।